आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले ACA vs DEK के बीच होने वाले मैच के बारे में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, आ, कुछ प्लेयरों के स्टैट्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ जिससे कि आप अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। उसके बाद आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको ड्रीम इलेवन के तीन विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे इस चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच की डिटेल से। अ, सबसे पहले अ, सीरीज़ का नाम देख लेते हैं, वो है E C S T ten curfew दो हज़ार इक्कीस और इस सीरीज़ का ये सत्रहवां और अठारहवां मैच है। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों के बीच लगातार दो मैचेस होने वाले हैं दोस्तों, करीब करीब दो घंटे के अंतर से। अ, बात कर लेते हैं दोनों टीमों के बारे में, तो वो है अथेंस क्रिकेट एकेडमी यानी ACA vs देखा डेकाथलॉन डी के के बीच ये मैच होने वाला है। ट्वेंटी सेकंड ऑफ अगस्त अक्टूबर को ये मैच होने वाला है, यानी कल ही ये मैच होने वाला है। और पहला जो मैच इन दोनों के बीच होगा वो एक बजे होगा और दूसरा जो मैच है उनके बीच तीन बजे होने वाला है। तो कल ही दोनों के टीमों के बीच दो मैचेस होने वाले हैं दोस्तों। वेन्यू की अगर बात कर लेते तो मारिना क्रिकेट ग्राउंड है दोस्तों। वही अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो माफ़ कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे स्टार स्पोर्ट्स लिखा गया था, लेकिन आ, आप असल में यह फैन कोड पर ये लाइव स्ट्रीमिंग मैच की देख सकते हैं। दोस्तों अगर आप बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की, तो पिच रिपोर्ट के अनुसार ये पिच बैटिंग के लिए काफ़ी ज़बरदस्त रहने वाली है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, या ये पिच हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है इस पिच पे, और ए, एक ही टीम नहीं बल्कि दोनों टीम यहाँ पे ज़बरदस्त बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो इसकी वजह से टॉस कोई भी जीते, बैटिंग या बॉलिंग ले कोई फर्क नहीं पड़ता इससे दोस्तों, क्योंकि जो भी स्कोर होगा वो चेस हो सकता है। तो इस वजह से आ, बताना थोड़ा मुश्किल है कि टॉस जीतकर कौन बल्लेबाजी लेगा या फिर कौन गेंदबाजी ले सकता है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ACA की प्रोबेबल इलेवन, जिसे हम प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं, किस तरह से रहेगी, तो वो है Z Ali Haider, S Mehr, Q Amin, A High Abid, W Akbar, H Safdar, Z Abbas, Akif Khan, M Tahir, Z Ashraf और एम अरफान। तो इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन ए सी ए की, जिसे हम प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्रोबेबल इलेवन भी कह सकते हैं। अब बात कर लेते हैं डी ई के की प्रोबेबल इलेवन के बारे में, तो वो कुछ इस तरह से रहेगी। ताहिर अली, रिजवान अली, ए मेह मेहमी, रहमान मोहम्मद, बिलाल गुलाम, अली मुआज, अब्बास अंजुम, एस अकरम, अमन शाह, हसन ए और थॉमस झोटोस। तो इस तरह से डी ई के की प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी आप कह सकते हैं। अब मैं कुछ प्लेयरों के आपको स्टैट्स दिखाने वाला हूँ दोस्तों, जिससे कि आप अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। तो सबसे पहले हमारा जो हॉट पिक्स से हम कहेंगे या फिर टॉप पिक्स कहेंगे, तो हमारा सबसे पहला हॉट पिक्स रहेगा क्यू अमीन। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने जो लास्ट मैच खेला था कालीथेस सिक्सर्स अथेंस के खिलाफ, उन्होंने इसमें अठारह गेंदों में, जी हाँ दोस्तों ठीक से सुनिए, अठारह गेंदों में इकतालीस रनों की पारी खेली थी। यानी इनके अगर स्ट्राइक रेट देखा जाए तो दो सौ से भी ज़्यादा का स्ट्राइक रेट था। तो काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे हैं दोस्तों इस पूरे टूर्नामेंट में, और अब तक इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले ये प्लेयर है दोस्तों। इनके बल्ले से अब तक इस टूर्नामेंट में एक सौ चौरानवे रन निकले और उनका एवरेज भी देख सकते हैं थर्टी एट पॉइंट एटी यानी अड़तीस पॉइंट अस्सी यानी करीब करीब उनतालीस का एवरेज है, इसीलिए मैंने इनको हॉट पिक्स में रखा है। अगले जो प्लेयर है मोहम्मद ताहिर है दोस्तों, he has slapped two wickets in two overs, यानी इन्होंने कुल मिला के दो ओवर्स में दो विकेटें निकाली है दोस्तों, और काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर, माफ की जगह गेंदबाजी की है उन्होंने, और सिर्फ आठ रन दिए थे उस पूरे मैच में जो पिछला मैच उन्होंने खेला था उसमें। तो अगले जो हमारे हॉट पिक्स है आर मोहम्मद है दोस्तों, ही स्कोर्ड एक quick fire sixteen ball thirty run for the Decathlon against इन्होंने किए थे। तो का फिर से वही टीम है दोस्तों, कालीथान सिक्सर अथेंस के बीच इन्हों के खिलाफ इन्होंने ये किए थे। सोलह गेंदों में तीस रन बनाए थे। इनका भी करीब करीब 200 का स्ट्राइक रेट है दोस्तों, और कुल मिला के अब तक इनके बल्ले से इक्यानवे रन निकल चुके हैं इस पूरे कंपटीशन में। तो ज़्यादा मैचेस तो नहीं हुए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सत्रह अठारह मैचेस हुए, जिसमें से दो दो चार चार मैचेस मेरे ख्याल से खेले होंगे। तो कुल मिला के इक्यानवे रन वो भी टी टेन में काफ़ी अच्छे रहते हैं दोस्तों। तो जो अगले हॉट पिक्स है वो है हसन ए। जी हाँ दोस्तों, he is the leading wicket taker for the decathlon side in the E C S Corfu T ten tournament. जी हाँ दोस्तों, ये इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट टेकर है अपनी टीम की तरफ से और अब तक इन्होंने सात विकेटें हासिल कर ली है इस टूर्नामेंट में। तो आप सोच ही सकते हैं कि ये भी काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं और अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों। तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में ले सकते हैं। आपको इन सभी के को लेकर एक अच्छी खासी टीम बनानी होगी। आप चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे, आपको दिखा देता हूँ ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो इस तरह से हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं। अब उस मैच पे हमें जाना है दोस्तों। वो मैच है A C A versus D E K. तो ये वो मैच है दोस्तों।
थैली थरपाई।
तो सॉरी दोस्तों, कुछ गड़बड़ हुई थी। तो वो ये टीम है दोस्तों A C A versus D E K, ये बता देता हूँ आपको। तो इस पर हमें क्लिक करनी है। अगर आपने अब तक कोई टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट टीम करना पड़ेगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम्स बना चुका हूँ, जिसको मैं आपको my team पर क्लिक करके एक एक करके एडिट करके दिखा दूंगा किस किस को मैंने लिया है और किसको नहीं लिया है और किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन हम बना सकते हैं। My team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को एडिट करके आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले हम आते हैं कीपिंग में। कीपिंग में हमारे पास कुल मिला के दो या तीन अच्छे ऑप्शन है दोस्तों, जिसमें से मैं सिर्फ आर मोहम्मद को लूँगा। जैसे कि शायद हमने इनका भी स्टैट्स देखा था तो काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा था इनका भी, तो इनको मैं अभी फ़िलहाल सिलेक्ट करूँगा। अब चलते हैं बल्लेबाजी पर। तो बल्लेबाजी में मैं अभी एम मुआज को और आर अली को और जेड अली हैदर को और ए मेहंदी मेह मेहमी को शामिल किया है। तो इस तरह से चार बल्लेबाज है दोस्तों, चारों के चारों काफ़ी बढ़िया फॉर्म में और चारों के चारों ने अच्छे खासा अच्छे खासे रन बनाए। तो ज़रूर आप इन पर दाव लगा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। तो इसके बाद चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो क्यू अमीन को लिया है, ए खान को लिया है, उसके बाद हमने जो तीसरे हैं एम ताहिर को लिया है। तीनों की तीनों बढ़िया ऑलराउंडर है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी और बैटिंग और गेंदबाजी दोनों कर सकते हैं। तो ज़रूर आप इन पर दाव लगा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। चलते गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में हमने लिया है जेड अशरफ को लिया है, टी झोटोस को लिया है और एम अरफान को लिया है। तो ये तीनों भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, इनको काफ़ी विकेटें मिल रही है। तो ज़रूर आप इस तरह से तीनों को ले सकते हैं। चलते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं, देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने सबसे सेफ कैप्टन बनाया इस टीम का, वो है क्यू अमीन। जी हाँ दोस्तों, क्यू से बोल रहा हूँ क्योंकि देख सकते हैं आप 69% से भी ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, तो थोड़ा रिस्की हो सकता है। वाइस कैप्टन एम ताहिर को बनाया, लेकिन मुझे नहीं लगता रिस्की है, लेकिन अगर ये अच्छा खेल जाते तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अब चलते टीम प्रीव्यू एक बार ज़रूर करा दूंगा दोस्तों। कीपिंग की बात कर लेते तो आर मोहम्मद को लिया है, उसके बाद हमारे पास चार बल्लेबाज है दोस्तों, ए महमी, जेड अली हैदर, उसके बाद ए मुआज और आर अली, इस तरह के चार बल्लेबाज है हमारे पास। उसके बाद तीन ऑलराउंडर को भी हमने इस टीम में शामिल किया, क्यू अमीन, ए खान और एम ताहिर। वही अगर बात कर लेते हैं गेंदबाजी की तो टी झोटोस को लिया है, एम अरफान को लिया है और जेड अशरफ को लिया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों। मुझे लगता है ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा दोस्तों, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा। लेकिन मैं कहूँगा कि ये टीम आपको 90% ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों और स्मॉल लीग के लिए सिर्फ 10% है। जी हाँ दोस्तों, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए इसे वेस्ट लगा के इसे वेस्ट मत कीजिएगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात कर लेते हैं तो क्यू अमीन को मैंने कैप्टन बनाया और एम ताहिर को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों, और दोनों के दोनों ऑलराउंडर होने की वजह से हमें डबल पॉइंट मिलने वाले, एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, और फील्डिंग के अलग से पॉइंट देंगे। तो इस वजह से इन दोनों को मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। फिर से कहूँगा इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को आपको मैं एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दूसरी टीम में कीपिंग में मैंने यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों दो कीपर लिए, आर मोहम्मद को तो लिया ही है, लेकिन उसके बाद एस माहर को भी इस टीम में शामिल किया है, क्योंकि ये भी अच्छी खासी बल्लेबाजी कर सकते हैं दोस्तों और साथ ही साथ विकेट कीपिंग भी ये करते हैं। वही अगर बात कर लेते हैं बल्लेबाजी की तो मैंने यहाँ पे फिर से ए मुआज को लिया है, आर अली को लिया है, जेड अली हैदर को लिया है और यहाँ पे बी गुलाम को मैंने इस टीम में, गुलाम को इस टीम में शामिल किया, पिछले टीम में शामिल नहीं किया था, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे खासे प्लेयर है। ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। वही अगर चलते हैं ऑलराउंडर पर तो यहाँ पे मैंने एक विकेट कीपर ज़्यादा लिया था तो तीन ऑलराउंडर मैं नहीं ले पाऊंगा। यहाँ पे मैंने क्यू अमीन को ही लिया है ऑलराउंडर में और दूसरे जो है एम ताहिर को इस टीम में शामिल किया है। दोनों के दोनों बढ़िया खेल रहे हैं दोस्तों और अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हैं अब तक। आप, आपको भी ये अच्छे खासे पॉइंट ज़रूर दे सकते हैं, इसीलिए मैंने इन दोनों को इस टीम में शामिल किया है। गेंदबाजी की अगर बात कर लेते तो मैंने यहाँ पे तीनों गेंदबाज थोड़े अलग लिए हैं। ए एच अबीद को इस टीम में, अबीद को इस टीम में शामिल किया है, उसके बाद एस अकरम को लिया है और एच अमी गुंडी गुदीन को, अमी गुदीन को लिया है इस तो इस टीम में। तो तीनों की तीनों अलग गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं, क्योंकि इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस अब तक किया है। तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया जेड अली हैदर को। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको दिखा दूँ, उनतालीस प्रतिशत से भी ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया और ग्यारह परसेंट लोगों ने इनको कैप्टन बनाया। तो ज़रूर मैं ग्यारह परसेंट के साथ जाऊंगा, मैं इनको कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया और अगर ये अच्छा खेलते हैं तो इनको आपसे कम पॉइंट मिलने वाले, क्योंकि आप इनको कैप्टन बनाने वाले, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर वाइस कैप्टन की बात कर लेते तो देख सकते हैं दोस्तों, ये जो हमने एच अमी गुदीन को कैप्टन बनाया, क्योंकि 16% से जो ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया, तो मैं इनके साथ ज़रूर जाना चाहूँगा। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस एक बार फिर से टीम प्रीव्यू करा देता हूँ दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पे दो विकेट कीपर शामिल किए, एस महार को लिया है और आर मोहम्मद को मोहम्मद मोहम्मद को इस टीम में लिया है दोस्तों। दो कीपर होने की वजह से हमें डबल पॉइंट मिल सकते हैं दोस्तों, क्योंकि विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, कैचिंग बॉलिंग आपकी जगह कैचिंग, स्टंपिंग और विकेट स्टंपिंग और साथ ही साथ बैटिंग भी कर सकते हैं। तो ये ट्रिपल पॉइंट हमें दे सकते हैं, एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं। वही अगर बात कर लेते हैं कैप्ट बल्लेबाजी की, तो जेड अली हैदर, बी गुलाम और ए मुआज और आर अली, इस तरह से चार बल्लेबाजों को इस टीम में शामिल किया है दोस्तों। चारों के चारों बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। लेकिन चार बल्लेबाज लेने के वजह से या फिर दो कीपर लेने की वजह से ऑलराउंडर में हमारे पास एक ऑप्शन कम हो गया है। हमने दो ही ऑलराउंडर को इस टीम में शामिल किया है, वो है क्यू अमीन और एम ताहिर। इस तरह से इन दोनों को मैंने लिया है दोस्तों। वही अगर बात कर लेते गेंदबाजों की, तो ए एच अबीद को इस टीम में लिया है, एस अकरम को लिया है और एच अभी गुदीन को इस टीम में शामिल किया है। तीनों की तीनों बढ़िया गेंदबाज है दोस्तों और अच्छे खासी बॉलिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हैं और ज़रूर आगे भी देंगे। मुझे लगता है कि आपकी ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं दोस्तों ज़रूर, क्योंकि आपको मैं हमेशा बताता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग में जब, जब तक आप मल्टीपल टीम लगाएंगे नहीं तब तक आपके जीतने के चांसेस काफ़ी कम रहते हैं दोस्तों। जब आप मल्टीपल टीम लगाएंगे, एक, एक से ज़्यादा चार पाँच दस टीमें लगाएंगे तो आपके जीतने के चांसेस भी काफ़ी बढ़ जाते हैं। इसीलिए मैं बताता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग में मल्टीपल टीम लगाइए, एक से ज़्यादा टीम लगाइए। तो ये टीम का कैप्टन मैंने बनाया है जेड अली हैदर को, काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं दोस्तों और काफ़ी बढ़िया पॉइंट्स दे रहे हैं और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है इनका, इसलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही एच अमी गुदीन को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं और साथ ही साथ काफ़ी विकेटें इनको मिल रही है, तो ज़रूर आप इनको दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और थोड़ा हटके है दोस्तों, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट आपको मिल सकते हैं इन दोनों की वजह से। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और देख लेते हैं तीसरी और आखिरी टीम को क्या है और किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन हमने इस तीसरी टीम में बनाया है। तो इस टीम को भी अभी एडिट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने विकेट कीपिंग में एक ही ऑप्शन चूज़ किया है, टी अली को। जी हाँ दोस्तों, मैंने पहले दो ऑप्शन चूज़ कर लिए थे पहले ही टीमों में, और लेकिन इस बार थोड़ा हट के सोच रहा हूँ दोस्तों, टी अली को लूँगा, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और अगर हम इन्हें किसी भी टीम में शामिल नहीं करते हैं तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है, इसलिए मैंने इनको इस टीम में शामिल कर लिया है। वही अगर चलते हैं बल्लेबाजी पर, तो मैंने यहाँ पे पांच बल्लेबाजों को लिया है। ए मुआज को लिया है, आर अली को लिया है, जेड अली हैदर को लिया है, बी गुलाम को लिया है और ए मेहमी को भी शामिल किया है। तो इस तरह से पिछले दोनों टीमों में मैंने पांच बल्लेबाज नहीं लिए थे अब तक, इसीलिए इस टीम में पांच बल्लेबाजों के साथ जाने वालों पांचों की पांचों बेटर बढ़िया ऑप्शन है दोस्तों, बढ़िया परफॉर्मेंस करके आए हैं अब तक, तो काफ़ी ज़बरदस्त पांचों के पांचों बैट्समैन है, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। वही इसके वजह से हमारे पास ऑलराउंडर में दो ही ऑप्शन रहने वाले हैं, वो है क्यू अमीन और ए खान। इन दोनों को इस चूज़ किया है मैंने, बाकी किसी ऑलराउंडर को मैंने इस टीम में शामिल नहीं किया है। अगर आप चाहे तो ए खान की जगह पे ज़रूर देख सकते हैं, एम ताहिर को भी ले सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं ए खान के साथ ही जाना चाहूँगा। मुझे लगता है ये अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं कल की मैच में। तो अगली अगले चलते हैं गेंदबाजी पर, तो गेंदबाजी में जेड अशरफ को लिया है दोस्तों, ये ये भी बढ़िया है। एम अरफान को लिया है और तीसरे जो है एच अमी गुदीन को लिया है, तो काफ़ी बढ़िया है तीनों की, तीनों ने काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है। देख सकते हैं दोस्तों, इन दोनों ने सबसे बेटर परफॉर्मेंस किया है पूरे बॉलिंग में, तो इस वजह से इन तीनों को मैंने इस टीम में लिया है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे, कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेंगे। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया है आर अली को, थोड़ा रिस्की ज़रूर है दोस्तों, लेकिन मुझे लगता है कि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको होगा दोस्तों, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है एज अ कैप्टन के लिए। वही अगर वाइस कैप्टन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी मैंने थोड़ा रिस्क लिया है, ए मुआज को वाइस कैप्टन बनाया क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने यहाँ पे देख सकते हैं, साढ़े तीन परसेंट लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया और आर अली को भी करीब करीब ढाई परसेंट ही लोगों ने वाइस माफ़ कीजिएगा कैप्टन बनाया। तो ज़रूर थोड़ा रिस्की ज़रूर है, लेकिन अगर ये दोनों अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते हैं तो ज़रूर आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर आप ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। इसीलिए मैंने इस तरह से इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे मैंने कीपिंग में थोड़ा चेंज किया है, टी अली को शामिल किया है, सिर्फ एक ही कीपर के साथ जाने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे हम बल्लेबाज पाँच ले चुके हैं, ए अमी मेहमी को, उसके बाद जे अली हैदर को, बी गुलाम को, ए मुआज को और आर अली को। तो इस तरह से पांच बल्लेबाजों के साथ हम जाने वाले। वही ऑलराउंडर हमारे पास दो है, क्यू अमीन और ए खान, इन दोनों को ही इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद हमारे पास तीन गेंदबाज है, एन एम अरफान, जेड अशरफ और एच अमीन अमी गुदीन को इस टीम में शामिल किया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़बरदस्त टीम बनी है। मुझे लगता है ये भी आप ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, सबसे बेटर टीम है ये दोस्तों। तीनों की तीनों टीमें बेस्ट है, लेकिन ये सबसे बढ़िया टीम लग रही है दोस्तों। आर अली को मैंने कैप्टन बनाया दोस्तों, अब तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से अच्छी बैटिंग करते हैं, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। और ए मुआज को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है दोस्तों और अच्छी खासी भी बल्लेबाजी कर सकते हैं, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। मुझे लगता है ये भी टीम आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ कर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो सकती है अगर आप मल्टीपल टीम लगाएंगे। और मैंने तीन टीमें दी है, तीनों की तीनों अगर आप ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो मुझे लगता है एक टीम ज़रूर आपको अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर करा देगी तीनों में से। तो ठीक है दोस्तों, I hope इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और सेव करने के बाद I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और आपको तीनों टीमें भी काफ़ी पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आया है वीडियो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अगर आप नए हैं तो भी, और आपने अब तक नहीं किया है तो भी, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।